आज के दिन के बारे में आज के दिन सन 1910 को चालंधर पंजाब में उपेंद्र नाथ अश्क का चन्म हुआ था ये अपने दोर के जाने माने कवी, उपन्यासकार, निबंधकार, लेखक और कहानिकार रहे हैं ये उर्दू के सफल लेखक रहे और मुन्शी प्रेमचंद की सलहा पर हिंदी में लिखना इन्होंने शुरू किया, 1933 में प्रकाशित इनके दूसरे कहानी संग्र है, और अगर इनकी यादगार रचनाओं की बात की जाये तो इसमें गिर्दी दीवारें, गर्मराख, सितारों के खेल, लोटता हुआ दिन, बड़े खिलाडी, जय पराजय, जुदाई की शाम के शाम बेनेगल का भी जन्म हुआ था हैदराबाद आंगरपरदेश में, और दोस्तों ये जाने माने फिल्म निर्देशक और पटकत्था लेखक हैं, मुख्यधारा से अलग फिल्में बनाने वाले भारत में हिंदी सिनेमा के एक अग्रणिया फिल्म निर्देशक किये हैं, सार्थक सिनेमा के प्रति प्रतिवध फिल्मकार शाम बेनेगल अपनी श्रेणी के किसी भी फिल्मकार की तुलना में उनसे ज़्यादा सक्रिय रहे हैं, और दोस्तों ये पदमश्री, पदमभूशन, दादा साहिफ फाल के पुरुसकार और पांच बार राश्रिय फिल्म पुरुसकार से भी सम्मानित रहे हैं, और दोस्तों बात की जाए इनकी यादकार फिल्मों की तो उसमें अंकुर, मन्थन, कल्यूग, जुनून, त्रिकाल, मंडी, सूरज का सात्मा घोडा, सरदारी बेगम, समर, हरी भरी, जुबैदा और इसके अलावा भी कई नाम शामि और ये परमवीर चक्र से सम्मानित भारतिये व्यक्ति रहे हैं, इनका जन्म हुआ था 17 जुलाई 1937 को रुरका गाउं लुधियाना पंजाब में, परमवीर चक्र इनहें 1971 में मरणो प्रांत मिला, भारतिये वायु सेना से परमवीर चक्र के एक मात्र विजेता, 1971 में पाकिस्तान के खिलाफ लड़ते हुए उस युद्ध में वीर गती पाई, जिसमें भारत विजए हुआ और पाकिस्तान से तूटकर उसका एक पूरवी हिस्सा बांगलादेश के नाम से आजाद राष्ट बन गया। इस समय निर्मलजीत से श्रीनगर वायु सेना के हवाई अड़े पर मुस्तेदी से तैनात थे और नेट हवाई जहाजों पर अपने करिश्में के लिए निर्मलजीत से हमेशा उस दाद माने जाते रहे। तो ये था आज के दिन का इतिहास और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीज कीजिए और शेयर कीजिए और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए थैंक यू